हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार है आपके? क्या मोदी जी ने वापस से कोई टिप्स दी है? क्योंकि काफी सारे लोग बोल रहे हैं कि सर आपको लगता है पता था 2190 के पास में आपने इसको पकड़ा भी और ये 2500 के पास आ गया है, मामला क्या है? तो देखिए मोदी जी ने टिप्स दी नहीं दी, क्या कहानी है आज की वीडियो में जानते हैं, क्योंकि एक बार संसद में उन्होंने पीएसयू स्टॉक के बारे में बोला था
शेयर मार्केट में रुचि रुचि रखने वाले को भी ये गुरु मंत्र है कि जो सरकारी कंपनियों को ये लोग गाली देना, आप उसमें दांव लगा दीजिए साहब, अच्छा ही होने वाला है।
और पीएसयू स्टॉक रॉकेट हो गया था, राइट। अब वापस से कुछ ऐसा हुआ कि मुझे चीजें लगी हैं, अब वो लगी क्या है मैं आपके साथ शेयर करता हूं। वैसे किस शेयर के बारे में बात कर रहा हूं अगर कमेंट में आप बता दें या आपने भी मेरी तरह पकड़ा है तो भी कमेंट में बता सकते हैं। तो हमारे Telegram और WhatsApp channel से जुड़ सकते हैं जहां stock market की सारी खबर और ऐसी एचएल वाली न्यूज़ भी आपको मिलती रहती है। और यूट्यूब मेंबरशिप वाले तो बहुत मज़े में होंगे, जब तेजस उड़ान भरी थी मोदी जी ने तो वहाँ पर हमने उनके साथ ये लर्निंग शेयर करी थी और वो बहुत ही खुश हैं और बहुत ही मोहब्बत में हैं। तो आप भी ऐसा ही यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन करके लर्निंग ले सकते हो। आप सबने देखा मोदी जी तेजस में बैठकर उड़ान भरे, तब आप कहोगे तेजस में बैठने से क्या है कनेक्शन? तो पहले कनेक्शन देख लीजिए कि तेजस में उड़ान भरने का डेट 25 नवंबर और इस स्टॉक में तेजी हुई 24 नवंबर को, एक दिन पहले, जिनको पता हो कि मोदी जी उड़ान भरने वाले हैं। और उसके बाद मार्केट था बंद, 28 नवंबर को ये स्टॉक गैप अप खुला, यानी सिर्फ दो ट्रेडिंग सेशन में 2165 से 2334, और आज जिस वक्त वीडियो शूट कर रहा हूं 2500 का हाई लग चुका है। अब तो कमेंट में बता दीजिए ना, डिफेंस का शेयर है, हिंट दे देता हूं। तो पहले कंपनी को जान लेते हैं, फिर मोदी जी और तेजस का क्या है कहानी उसको जान लेते हैं। तो लास्ट संसद में इस कंपनी के बारे में मोदी जी ने जो कहा था पहले जान लीजिए कि हमारी डिफेंस की हेलीकॉप्टर बनाने वाली सरकारी कंपनी को लेकर भली बुरी बातें कही गई है, दुनिया में इसकी छवि बिगाड़ने की कोशिश है, कहा गया है ये कंपनी बर्बाद तबाह हो गई है। और इतना ही नहीं, जैसे आजकल खेतों में जाकर वीडियो शूट होता है वैसा ही उस समय इस कंपनी के फैक्ट्री के दरवाजे पर मजदूरों की सभा कर वीडियो शूट किया जाता था। काम करने वालों को भड़काया जाता था कि आपका कोई भविष्य नहीं है, इसका बुरा चाहे, लेकिन आज ये शेयर नई बुलंदी छू रहा है। कंपनी ने अपना अब तक का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू रजिस्टर किया है। इस कंपनी ने चंद्रयान 3 मिशन को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में भेजने में अहम भूमिका निभाई है। इस कंपनी ने चंद्रयान 3 के निर्माण के लिए कई ज़रूरी कंपोनेंट नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी को दिए। ये कंपनी इंगेज है business of manufacturing of aircraft and helicopter, repair, maintenance of aircraft and helicopter. Company highly dependent है कॉन्ट्रैक्ट लेने में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से, और यहाँ पर तेजस बनाने का काम भी यही कंपनी करती है। मार्च 2023 के अंत में कंपनी का ऑर्डर बुक लगभग बेरासी हजार करोड़ का था और इस दौरान लगभग करीब छब्बीस हजार करोड़ के नए कॉन्ट्रैक्ट भी कंपनी को मिले। और अब आते हैं लेटेस्ट न्यूज पर। भारत की तीनों सेनाओं की ताकत कई गुना बढ़ने वाली है। चीन और पाकिस्तान के बॉर्डर पर भारत की सेना और मजबूत हो जाएगी। और डीएसी ने 97 तेजस विमान और 156 प्रचंड हेलीकॉप्टर की खरीदारी की मंजूरी दी। ये सौदा करीब 1.40 लाख करोड़ का है। तेजस विमान और प्रचंड हेलीकॉप्टर को यही कंपनी सप्लाई करती है। तेजस और प्रचंड को देश में ही तैयार किया गया है, यानी मेक इन इंडिया। वहां पर रक्षा खरीद परिषद ने कुछ और सौदों की भी मंजूरी दी है और इसकी कुल कीमत 2 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है। और इन सौदों को मंजूरी मिलने के साथ इंडिया के हिस्ट्री में स्वदेशी निर्माताओं को मिलने वाला सबसे बड़ा ऑर्डर, यानी इस कंपनी को मिल रहा है ऑर्डर पर ऑर्डर। वहां पर सरकार की मेक इन इंडिया से डिफेंस सेक्टर को सिर्फ आज नहीं लगातार फायदा हो रहा है और इसलिए डिफेंस सेक्टर लगातार रिटर्न दे रहे हैं। हम बात कर रहे हैं hindustan aeronautics का, HAL का, जो शेयर स्टॉक स्प्लिट हुआ था उसके बाद से भी देखिए लगातार भाग रहा है, लगातार बेहतर रिटर्न दे रहा है। वहां पे आपको पता है कि मैं कभी भी किसी शेयर में उसके वैल्यूएशन की तरफ नजर डालता हूं, तो जैसे ही आप इसके वैल्यूएशन पे नजर डालोगे आप सरप्राइज हो जाओगे कि इंडस्ट्री पी है 38.4, यानी डिफेंस सेक्टर का इंडस्ट्री पी कितना 38.4, और इतनी तेजी के बाद भी इस स्टॉक का पी कितना है 27.4। वहां पर एक और पैरामीटर है पीजी रेशियो 1.14। पीजी रेशियो के अनुसार एक के नीचे हो तो सस्ता है, 1.14 यानी एक के आसपास हो तो ठीक ठाक है, उससे ऊपर होता है तो महंगा। यानी अगर आप पी के हिसाब से देखते हो तो सस्ता है, लेकिन पीजी रेशियो के हिसाब से देखते हो तो ठीक ठाक है। वहां पर इस-, इनका आर ओ सी 30.6% और आर ओ ई 27.2% है। ऑर्डर बुक मैंने लगा बता ही दिया है। फ्री का कैश फ्लो इनके पास 7,000 करोड़ का है। डेट सिर्फ और सिर्फ 0.37 करोड़ का है, जो कि एकदम मामूली मूंगफली के बराबर का। वहां पर सरकार की जो स्कीम है वो लगातार फायदा दे रही है। अब सारा खेल मचेगा किसके बाद, 2024 के इलेक्शन के बाद, चाहे जिसकी भी सरकार आती है। अगर वापस बीजेपी की सरकार आती है तो डिफेंस के प्रति जो उनका नजरिया है वो एज इट इज चलता रहेगा, तो डिफेंस सेक्टर के शेयर को फायदा होगा। लेकिन अगर, अगर कोई दूसरी सरकार आती है तो उनका नजरिया डिफेंस को लेकर कैसा रहेगा उस पर डिपेंड करेगा डिफेंस सेक्टर की रैली। इस बात को कभी मत भूलिएगा, ये मैं अपने 19 साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। जब जब सरकार बदलती है तो उनकी नीति और उनकी पॉलिसी बहुत डिपेंड करती है, और उनकी नीति और उनकी पॉलिसी पर इस तरह की सरकारी कंपनी जिन्हें ऑर्डर मिलता है उनकी तरक्की निर्भर करती है। क्योंकि नए लोगों को ये सब पता नहीं होता, बस शेयर रैली करता है उसी के पीछे जाकर वो इन्वेस्ट करते हैं और बाद में फिर पछताते हैं कि अरे हम तो फंस गए, क्योंकि ऑलरेडी शेयर पे नज़र डालोगे तो बहुत अच्छे से लगातार ऊपर जा रहा है, तो डेफिनेटली अगर आप हाई पे खरीदते हो तो कहीं ना कहीं फंसने का डर रहेगा। तो ये चीज़ कभी इग्नोर ना कीजिए। और वहीं पर जो ये 2170 का लेवल था वो ब्रेकआउट लेवल था, ड्यू टू दैट रीज़न ये हमारे रडार पे आया। और मोदी जी उड़ें और बातें ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता है। तो आपको क्या लगता है मोदी जी ने टिप दी है या नहीं, कमेंट में बताइएगा।